हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप एजुकेशन में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ sahayak shikshak bharti के लिए हिंदी भाषा के कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यू प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक आवश्यक सूचना है। आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से छत्तीसगढ़ sahayak shikshak bharti के लिए संचालित हो रही टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको दो सौ इक्यावन रुपये में कुल चालीस टेस्ट उपलब्ध होंगे, जिसमें बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के पाँच टेस्ट, जिसमें प्रत्येक टेस्ट में आपको सौ प्रश्न शामिल हैं, उपलब्ध होंगे। इसके अलावा हिंदी भाषा के पाँच टेस्ट, गणित के चार टेस्ट, इस प्रकार कुल मिलाकर आपको चालीस टेस्ट उपलब्ध हैं, जो कि पूरी तरह sahayak shikshak bharti के अनुरूप है। तो आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर टेस्ट के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर आपको दो टेस्ट सैंपल के रूप में उपलब्ध है, जिसे आप निःशुल्क दिला सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से सही वाक्य चुनिए। ऑप्शन ए है अब तुम जाओ, ऑप्शन बी है अब तुम जाइए, ऑप्शन सी है अब तुम जाना और ऑप्शन डी है अब तुम जाओ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अब तुम जाओ। दिए गए चारों ऑप्शनों में अब तुम जाओ सही वाक्य है। अगला प्रश्न है, विशेषण किसकी विशेषता बताता है? ऑप्शन ए है संज्ञा की, ऑप्शन बी है संज्ञा और सर्वनाम की, ऑप्शन सी है कारक की और ऑप्शन डी है सर्वनाम की। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी संज्ञा और सर्वनाम की। विशेषण संज्ञा और सर्वनाम दोनों की विशेषता बताता है। अगला प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा सही है? आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा वर्तनी की दृष्टि से सही है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी व्यावसायिक। व्यावसायिक वर्तनी की दृष्टि से सही है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से सही वर्तनी का चयन कीजिए। आपको बताना है कि हाथिनी का सही वर्तनी इसमें से कौन सा होगा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी हथिनी। हाथिनी के जगह हथिनी इसका सही वर्तनी रूप है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी सही है? इन चारों में से किसकी वर्तनी सही है? तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अनुग्रहित में हा में बड़ाई का मात्रा होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से सही वर्तनी वाला शब्द चुनिए। ये आपका परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उज्ज्वल। उज्ज्वल में दो आधा ज होते हैं। अगला प्रश्न है, पाठक का स्त्रीलिंग रूप है पाठकी, पाठिका, पाठकिन, पाठका। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी पाठिका। अगला प्रश्न है, मिठाई शब्द का एक वचन से बहुवचन रूप है। ऑप्शन सी इसका सही होगा, मिठाइयाँ में ई की मात्रा नहीं होता है, तो इसे आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित वाक्य में काल संबंधी शुद्धिकरण कीजिए। वह खाना खाया है को बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। उसने खाना खाया है, वो खाना खाया, उसने खाना खाए हैं, वह ने खाना खाया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, उसने खाना खाया है। प्रश्न, निम्नलिखित वाक्य को शुद्ध करके लिखिए। घोड़ा के पानी पिलाओ। इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा सही है। पहला है घोड़े को पानी पिलाओ, दूसरा है घोड़े के पानी को पिलाओ, घोड़े को पानी पिलाओ, घोड़े ने पानी पिलाओ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, घोड़े को पानी पिलाओ। अगला प्रश्न है, फूल का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन ए है पुष्प, ऑप्शन बी है कुसुम, ऑप्शन सी है मुकुल और ऑप्शन डी है प्रसून। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मुकुल। फूल का पर्यायवाची शब्द मुकुल नहीं है, बल्कि पुष्प, कुसुम और प्रसून फूल का पर्यायवाची शब्द है। अगला प्रश्न निम्नलिखित में से विदेशी शब्द है। ऑप्शन ए है सूरज, ऑप्शन बी है हाथ, ऑप्शन सी है जगमग और ऑप्शन डी है औरत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी औरत। औरत एक प्रकार का विदेशी भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है, महावत शब्द का तात्पर्य है शीत ऋतु में होने वाली वर्षा, ग्रीष्म ऋतु में होने वाली वर्षा, वर्षा ऋतु में होने वाली वर्षा, ऑप्शन डी है कभी भी होने वाली वर्षा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, शीत ऋतु में होने वाली वर्षा को महावत कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जातिवाचक संज्ञा शब्द है। ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है रेगिस्तान, ऑप्शन सी है गंगा, ऑप्शन डी है राम। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी रेगिस्तान। रेगिस्तान एक प्रकार का जातिवाचक संज्ञा है, जबकि चीन एक देश का नाम है, गंगा एक नदी का नाम है और राम एक व्यक्ति का नाम है। इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, अंग्रेजों के शासन में भारतीय कभी सुख की सांस न ले सके के लिए कौन सा कथन सत्य है? पहला है ऊंची दुकान फीका पकवान, दूसरा है पराधीन सपने हूँ सुख नाही, तीसरा है एक करेला दूजा नीम चढ़ा और चौथा है तबेले की बला बंदर के सर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, पराधीन सपने हूँ सुख नाही। दूसरों के सपनों से कभी भी सुख नहीं मिलता। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।